दुर्ग आरे नगर से राह चलते वैक्ती से लूट की घटना को अंजाम देने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है दुर्ग में मोहन नगर थाना शेतर अंतरगत आरे नगर पर हुई लूट की घटना में सड़क से गुजर रहे वैक्ती से लूट की घटना को अंजाम दे कर फरार हो गया जिसके बाद घटना की शिकायत मिलते ही दुर्ग पुलीस जांच में जुड़ गई बतादे की सरक से गुजर रहे दुर्ग निमासी हिमंद चंद्राकर से आरोपी रिशी कुमार यादाओ के द्वारा प्रार्ती हिमंद चंद्राकर को रास्ते में तेज धारदार हतियार दिखा कर पर्स मुबाईल सहीद दुपहिया वाहन को लूट मौके से फरार हो गए जिस इसके बाद हिमंद चंद्राकर ने स्थानी थाना मोहन नगर ने पहुंचकर घटना की जानकारी दी जिस पर ततकाल प्रभाव से मोहन नगर थाना पूलिस टिम ने घटना स्थलका धिरिक्षन किया और आरोपी की पतासाजी में जुट गई बतारने के शुक्रवार की दोपार दुर्गुर निवासी एमंद चंद्राकर अपनी नीजे काम से घर जा रहा था जिसे आरोपी रिशी यादव ने चाकू दिखा कर 14 सो नगर मोबाईल सहित उसकी जुपीटर वाहन को लेकर भाग निकला जिस पर थाने में हुई शिकायत पर मोहन नगर पुलिस ने प्रार्थी का मोबाईल ट्रेसकर आरोपी को कुछ ही देर में पकड़ लिया मोहन नगर पुलिस थाना लाया गया जिस पर अब आरोपी पर ज़रूरी कारवाई की जा रही है Grand A.C.N. News के लिए दुरुगसे नसीम फारुकी की रिपोर्ट